किसी जंगल में सोनी चिड़िया रहती थी। सोनी चिड़िया के दो छोटे छोटे बच्चे थे। सोनी चिड़िया बहुत ही गरीब थी। एक एक्सीडेंट में सोनी चिड़िया का पति मोनू चिड़ा मर जाता है। इसी वजह से घर चलाने वाला कोई नहीं होता है। इस वजह से वो बहुत pareshan रहती है। एक दिन सोनी चिड़िया के छोटे छोटे बच्चों ने सुबह से कुछ नहीं खाया था। बहुत ज़ोर की भूख लगती है। भूख की वजह से वो अपनी माँ सोनी चिड़िया से बोलते हैं,
माँ, मुझे बहुत ज़ोर की भूख लगी है, मुझे खाना दो। बेटा, मैं कहाँ से खाना लाऊं? जब से तुम्हारे पापा इस दुनिया को छोड़कर गए हैं, हम लोगों के पास खाना खाने के लिए पैसे नहीं हैं।
सोनी चिड़िया ये कहकर रोने लगती है और वो एक आम के पेड़ के नीचे बैठकर रोती है। तभी पेड़ से आवाज़ आती है, अरे सोनी चिड़िया, तुम क्यों रो रही हो? लगता है तुम बहुत pareshan हो। तुम मुझे अपनी परेशानी बताओ, शायद मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकूं।
पेड़ भाई, आपको क्या परेशानी बताऊं, आप मेरी क्या मदद कर सकते हो? आप तो एक पेड़ हो, आप तो चल भी नहीं सकते हो।
फिर भी बता दो, हो सकता है मैं आपके किसी काम आ जाऊं, क्योंकि हर किसी को एक दूसरे की सहायता ज़रूर करनी चाहिए।
पेड़ भैया, मेरा पति एक एक्सीडेंट में मर गया और हम लोग बहुत ही गरीब हो गए हैं। हमारे बच्चे भूख से मर रहे हैं, कुछ खाने को नहीं है घर पे और इतने पैसे भी नहीं है कि मैं कुछ इनको खरीद कर दूं।
बहना, तुम मेरे पेड़ से आम तोड़कर बाजार में बेच दो। इनसे जो पैसे आए उन पैसों से अपने बच्चे को खाना खिला देना और आप ज़रूरत का सामान ले आना।
पेड़ भैया, आपने बिल्कुल सही बोला है, ये मेरे दिमाग में ही नहीं आया था।
सोनी चिड़िया ने एक एक करके काफ़ी सारे आम तोड़े और एक टोकरी में भरकर दूसरे जंगल बेचने चली जाती है। वहाँ पर रसीले आम देखकर काफ़ी पक्षी आ जाते हैं और आम खरीद लेते हैं। इस तरह से सोनी चिड़िया के सारे आम बिक जाते हैं और वो खुशी खुशी अपने घर वापस लौट आती है। घर आकर अपने बच्चों को खाना खिलाती है। तभी सोनी चिड़िया बोलती है,
पेड़ भैया ने हमारी बहुत मदद की, हमें पेड़ भैया को धन्यवाद कहना चाहिए। मैं तो सोच रही थी कि ये तो पेड़ है, ये बेचारा मेरी मदद क्या करेगा।
तभी सोनी चिड़िया आम के पेड़ के पास चली जाती है और बोलती है,
पेड़ भैया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपकी वजह से मैंने अपने बच्चों को खाना खिला दिया, आज वो बहुत खुश हैं।
Welcome बहना, आपको जब भी पैसों की ज़रूरत पड़े मेरे पेड़ से आम तोड़कर बाजार में बेच देना। इस तरह से सोनी चिड़िया आम तोड़कर रोज़ बाजार में बेचा करती थी।
धीरे धीरे वो खूब पैसे वाली बन जाती है। दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें किसी को छोटा नहीं समझना चाहिए।
दोस्तों, अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। हर रोज़ हमारी कहानी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।